बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। General Maths का हमारा थर्ड लेक्चर है for class eighth and ninth. जैसे एट्थ के बॉयज़ के लिए चैप्टर वन से शुरू किया था, तो अब जैसे ही वो एक्सरसाइज 1.4 पर पहुंचेंगे तो वो इस लेक्चर को फॉलो करेंगे। ठीक है, एक्सरसाइज 1.4 के पहले चार क्वेश्चन हम कर चुके थे, आज हम फिफ्थ क्वेश्चन करेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन जैसे आपको नज़र आ रहा है, सिंपल सा है। If A ratio B is equal to two ratio three, find the ratio six A ratio two B. ठीक है, यानी अगर आपके पास ए रेशो बी का ये आंसर है, आपके पास ए रेशो बी कोई भी एनी क्वांटिटीज़ हैं जिनके बारे में रेशो आपको दी जा रही है टू रेशो थ्री है, तो वो कह रहे हैं कि अगर ए रेशो बी ये है तो सिक्स ए और टू बी का रेशो क्या होगा। सिंपल है, यानी ए के साथ सिक्स टाइम्स और बी के साथ टू टाइम्स। तो जब जो हमारा आंसर दिया हुआ है टू और थ्री, तो टू को हम सिक्स टाइम्स देखें तो क्या आता है और थ्री को अगर हम टू टाइम्स देखें तो क्या आता है, तो हमारे पास इसका ईजिली आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसका सोल्यूशन कैसे करना है आपने कॉपीज़ पे या बोर्ड पे देख लें। एक्सरसाइज 1.4 है, क्वेश्चन नंबर 5 है। सोल्यूशन आप कैसे करेंगे, हमें क्या गिवन है, A ratio B is equal to two ratio three. जैसे हमने स्टार्ट में देखा कि ए रेशो बी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं टू बाई थ्री। ठीक है, तो उसने हमें कहा है फाइंड हमने क्या करना है, six A ratio two B find करना है। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि जो ए है उसके साथ सिक्स लगाएंगे, सिक्स ए, और जो बी है उसके साथ टू लगाएंगे। तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, जैसे बीच में इक्वालिटी लाई कर रही है तो जब इधर सिक्स मल्टीप्लाई किया तो इधर भी सिक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा, और जब यहाँ टू मल्टीप्लाई किया तो यहाँ भी टू मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो we will get twelve by six, there is six A by two B. दोबारा आप रेशो के फॉर्म में भी लिख सकते हैं और इसको भी लिख सकते हैं। तो हमारे पास six A ratio two B का क्या आंसर आया, ट्वेल्व ए ट्वेल्व रेशो सिक्स। ठीक है, टू के साथ किया तो ट्वेल्व और थ्री के साथ किया तो six. This is your required answer. इसको आपने फाइंड करना था, ये आपका इजीली फाइंड हो गया। Now come to next question. Next question है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स में वो कह रहे हैं a triangle has sides of length three, four and six. ठीक है, जैसे हमें पता है कि एक ट्राइंगल की तीन साइड्स होती हैं, तो उन तीनों साइड्स की उसने मेजरमेंट दी हुई है। एक थ्री सेंटीमीटर है, एक फोर सेंटीमीटर है और एक सिक्स सेंटीमीटर है। वो कह रहे हैं find the ratio of the length of the sides to one another. ठीक है, यानी जो तीनों साइड्स हैं उन तीनों साइड्स की आपने एक दूसरे के साथ रेशो लेनी है। ठीक है, तीन साइड्स हैं तो तीन साइड्स की रेशो किस तरह पॉसिबल होगी, कैसे होगी, फर्स्ट साइड की सेकंड के साथ, फर्स्ट साइड की थर्ड के साथ एंड सेकंड साइड की थर्ड के साथ। यानी जो पॉसिबल कम्बिनेशंस बन सकती हैं थ्री साइड्स की वो थ्री ही बन सकती हैं। तो थ्री साइड्स की थ्री रेशोज हमारे पास आएंगी। ठीक है, आपको इधर बोर्ड पे मज़ीद वाज़ेह कर देती हूँ।
जैसे हमारे पास एक ट्रायंगल होता है तो ट्रायंगल की थ्री साइड्स हैं, ठीक है। थोड़ा सा अगर इसको कोशिश करें उसी तरह बनाने की, three six and four. Let suppose this is three centimetre, this is six centimetre और दिस इज़ फोर सेंटीमीटर। तो पॉसिबल रेशोज़ क्या हैं? थ्री की सिक्स के साथ ले सकते हैं, थ्री की फोर के साथ रेशो ले सकते हैं, ठीक है। एंड द लास्ट कम्बिनेशन जो पॉसिबल है वो सिक्स की रेशो फोर के साथ ली जा सकती है। तो ये तीन कम्बिनेशंस पॉसिबल हैं जो कि हमने रेशोज़ लेनी है, ठीक है। थ्री की फोर के साथ भी रेशो का को पॉसि ले ली गई, थ्री की सिक्स के साथ भी ले ली गई। इन अगर उल्टा रिवर्स करें तो सिक्स की थ्री के साथ भी हो गई और सिक्स की फोर के साथ भी हो गई। तो, तो पॉसिबल कम्बिनेशन जो रेशोज़ की बनती है वो तीन बनती हैं, ठीक है। अब हम देख लेते हैं इसकी सोल्यूशन आप कॉपीज़ पे कैसे करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स की सबसे पहले आप लिख सकते हैं लेट द साइड्स आर, मतलब साइड्स को आप नाम दे दें ए बी एंड सी, ठीक है, तीन साइड्स हैं। Then A side is equal to three centimetre, B side is equal to four centimetre and C side is equal to six centimetre, ठीक है। फिर लिखें now possible ratios are, possible ratios क्या है? A ratio B, B ratio C and C ratio A. तो ए रेशो बी क्या है? Three ratio four, B ratio C क्या है? फोर रेशो सिक्स और सी रेशो ए क्या है? सिक्स रेशो थ्री, ठीक है। ये पॉसिबल रेशोज़ हैं, ठीक है। अब इसमें से ये तो सिंप्लीफाई नहीं होती, ये प्राइम नंबर है, ये आपस में सॉल्व आउट नहीं हो सकते। ये सिंप्लीफाई हो सकती है, मज़ीद सिंप्लीफाई होकर हमारे पास ये क्या बन जाएगी? टू रेशो थ्री, और ये सिंप्लीफाई होकर क्या बन जाएगी? टू रेशो वन, ठीक है, थ्री टू ज़ार सिक्स। तो इसको हमने क्या किया, इधर हमने किया डिवाइडेड बाय थ्री और इधर हमने क्या किया डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, टू टू ज़ार और टू सिक्स ज़ार, और ये ऑलरेडी सिंप्लीफाइड है। तो इस तरह आपके पास रेशोज आ जाएंगी। मेरे पास बोर्ड पे जगह नहीं है इसलिए मैंने इस तरह लिखा है, लेकिन आप कॉपीज़ पे इसको वर्टिकल लिखेंगे, ठीक है। इसको ऐसे आपने हॉरिजॉन्टल नहीं लिखना बल्कि वर्टिकल लिखना है। नंबर वन इसको देना है, नंबर टू इसको देना है एंड नंबर थ्री इसको देना है। इस तरह आपने लाइन वाइज नीचे ऊपर नीचे करके लिखना है, ठीक है। इस तरह नहीं लिखना, यानी कॉलम वाइज लिखना है, रोज़ वाइज नहीं लिखना। सॉरी, हाँ, कॉलम, एक कॉलम आपने बनाना है और उसमें तीनों रेशोज़ लेनी है, ठीक है। Now we will move to question number seven.
Question number seven is so easy. Two angles in a triangle are 54 degree and 72 degree. Find the ratio of the third angle to the sum of the first two. बहुत आसान है, इसमें आपको इसमें ट्रायंगल की साइड्स की मेजरमेंट थी, इसमें ट्रायंगल के एंगल्स की मेजरमेंट है। जिस तरह ट्रायंगल में तीन साइड्स होती हैं उसी तरह ट्रायंगल में तीन एंगल्स होते हैं। तो उसने आपको दो एंगल्स बताए हैं और आपने तीसरा एंगल की रेशो लेनी है किसके साथ, जो दो बताए हैं उनके सम के साथ, ठीक है, to the sum of the first two angles, ठीक है, अपनी मर्ज़ी से नहीं बल्कि जो उसने फर्स्ट टू एंगल बताए थे उनके सम के साथ आपने तीसरे एंगल की रेशो लेनी है। तो सबसे पहले आपको तीसरा एंगल फाइंड करना होगा, ठीक है। तीसरा एंगल आपको पता है कि ट्रायंगल का जितने भी एंगल्स होते हैं उनका सम हमेशा 180 होता है। तो जब आप इन दोनों को सम करेंगे 54 और 72 को और 180 से माइनस करेंगे तो आपके पास थर्ड एंगल आ जाएगा, ठीक है। थर्ड एंगल आपको गिवन नहीं है, तो सबसे पहले आपने थर्ड एंगल फाइंड करना है, उसके बाद आपने रेशोज लेनी है, ठीक है। इसको हम बोर्ड पे देख लेते हैं। ये आपके पास है क्वेश्चन नंबर सेवन। जैसे हमने देखा कि एक ट्रायंगल के तीन एंगल्स होते हैं, ठीक है, तो दो आपको बताए हुए हैं, this is 54, this is 72। ये एंगल, लास्ट एंगल आपको नहीं पता, तो हमें पता है कि दोनों ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम जो है वो 180 होता है। तो जब इन दोनों एंगल्स को प्लस करेंगे और उसको 180 से माइनस कर देंगे तो आपके पास थर्ड रिक्वायर्ड एंगल आ जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए भी हम इसी तरह कर सकते हैं, जैसे हमने साइड्स में नाम दे दिया था इसी तरह हम एंगल को नाम दे सकते हैं कि this is let suppose angle A, this is angle B and this is angle C, ठीक है। तो एंगल सी कैसे फाइंड होगा, sum of angle B A B minus one eighty, ठीक है। तो सोल्यूशन आप कॉपीज पे कैसे करेंगे, सबसे करेंगे पहले लिखेंगे let angle A is equal to 54, angle B is equal to 672, now then angle C is equal to angle A, sorry 180 minus angle A plus angle B. यहाँ पर आप लिख सकते हैं सात ब्रैकेट्स में कि angle A plus angle B plus angle C is equal to 180, यानी हिंट के तौर पर कि आप यहाँ पर 180 क्यों यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। या इस तरह लिख सकते हैं या लिख सकते हैं sum of angles of triangle is 180, ठीक है। तो अब यहाँ पर ए और बी की जगह वैल्यूज़ डाल दें 54 एंड 72, ठीक है।